Hello students, how are you? कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप अच्छे होंगे, हेल्दी होंगे और कोरोना से आप बच रहे होंगे, सभी नियम कानून का पालन कर रहे होंगे। दोस्तों, पिछले वीडियो में आपको बताया गया था Letter Writing में Formal letter और Informal letter के बारे में। Formal letter क्या होता है, इसके फॉर्मेट क्या होते हैं, इसके स्ट्रक्चर क्या होते हैं। Informal letter क्या होता है, उसके फॉर्मेट क्या होते हैं, उसके स्ट्रक्चर क्या होते हैं, इसके बारे में आपको डिटेल में जानकारी दी गई थी। उसमें आपको बताया गया था कि Formal letter में क्या लिखा जाता है, Informal letter के मैटर क्या होते हैं, उसके सब्जेक्ट क्या होते हैं। Formal letter को आपका आप औपचारिक लेटर कहते हैं या ऑफिशियल लेटर भी कहते हैं, और इनफॉर्मल को आप अनौपचारिक या पर्सनल लेटर भी कहते हैं। इन सब बातों का डिस्कशन हो चुका था, इन सब बातों की जानकारी आपको दी जा चुकी थी। अब जो महत्वपूर्ण पक्ष इस बात का ये है कि आपको क्वेश्चन दे करके बताया जाए कि क्वेश्चंस कैसे आते हैं और उस पर आपको समझाया जाए कि लेटर कैसे लिखे जाते हैं। ठीक है, आपको मालूम है कि इस बार इलेवेंथ यूपी बोर्ड के इलेवेंथ में टोटल एनसीईआरटी पैटर्न लागू कर दिया है और ग्रामर एक तरह से ख़त्म कर दिया गया है। तो Letter Writing है, नोट राइटिंग है, नोट मेकिंग है, सब टाइटलिंग है, एसे राइटिंग है। ठीक है, इतना आपको composition में दिया हुआ है। तो आज मैं आपको बताऊँ, क्वेश्चन के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा, ठीक है, कि Formal letter कैसे लिखा जाता है। यहाँ पे हम लोग Formal letter के बारे में, ठीक है, डिस्कस हम लोग करने वाले हैं। ठीक है, तो एक क्वेश्चन ले लेते हैं, आइए देखते हैं। एक क्वेश्चन ले लेते हैं। Write a letter to the editor of Amar Ujala for fused for fused street light, ठीक है, प्रॉब्लम इन योर एरिया। ठीक है, fused street light problem in your area. आपके एरिया में जो स्ट्रीट लाइट है वो फ्यूज्ड हो गई हैं, ठीक है, और उससे प्रॉब्लम हो रही है। स्ट्रीट लाइट होती है ताकि नाइट में, इवनिंग में दिखे। अब स्ट्रीट लाइट नहीं होगी तो बहुत सारी दिक्कतें होती हैं, और क्या-क्या दिक्कतें होती हैं इसी को आपको बताना है। तो आप सभी जानते हैं कि जो ऑफिशियल लेटर होता है वो ऑफिशियल तरीके से लिखा जाता है। ठीक है, किसी पोस्ट पे लिखा जाएगा, किसी रिस्पॉन्सिबल पर्सन को लिखा, लिखा जा सकता है, मीडिया को लिखा जा सकता है, न्यूज़पेपर को लिखा जा सकता है, ठीक है, किसी ऑर्गेनाइजेशन के हेड को लिखा जा सकता है, किसी स्कूल के प्रिंसिपल को लिखा जा सकता है, किसी कंपनी में नौकरी के लिए लिखा जा सकता है, ठीक है, किसी ऑफिसर को जानकारी मांगने के लिए लिखा जा सकता है। तो बहुत सारे ऑफिशियल लेटर्स लिखे जाते हैं, बहुत सारे टॉपिक पे लिखे जाते हैं। तो यहाँ जो टॉपिक मैंने लिया है वो अमर उजाला के एडिटर से को आपको लेटर लिखना है और उनको अपने एरिया में स्ट्रीट लाइट की प्रॉब्लम के बारे में बताना है कि आपके यहाँ जो स्ट्रीट लाइट है वो फ्यूज़ हो गई है, स्ट्रीट लाइट जल नहीं रही है, तो उससे बहुत सारी प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है।
ठीक है, तो जैसा कि आपको पता है कि Formal letter लिखने में, ठीक है, जो एन सी ई आर टी के अकॉर्डिंग जो सिलेबस बताया जाता है, जो एन सी ई आर टी जो सी बी एस ई में है, वो ये है कि सारी की सारी चीज़ें लेफ़्ट साइड में लिखी जाती हैं। एक लाइन पकड़ करके लेफ़्ट साइड से आप लिखना शुरू करते हैं और सबसे पहले जो आप लिखेंगे वो लिखेंगे सेंडर्स एड्रेस। सेंडर का, यानी सेंडर नहीं भेजने वाला। लेटर आप भेज रहे हैं तो आपका एड्रेस सबसे ऊपर होना चाहिए। कुछ कुछ फॉर्मेट में इस लेटर को यहाँ राइट साइड में लिखवाया जाता है। आप जब अपनी इलेवेंथ की बुक खरीदेंगे, टेक्स्ट बुक खरीदेंगे, तो उसमें भी लेफ़्ट साइड में भी बताया है और राइट साइड में भी बताया है। हालांकि एन सी ई आर टी क्या कहता है कि लेफ़्ट साइड में ही लिखना चाहिए, सी बी एस ई क्या कहता है कि लेफ़्ट साइड में लिखना चाहिए। ठीक है, सी बी एस ई मीडियम के स्कूलों में अगर आप उनकी हेल्प बुक या उनकी गाइड बुक को देखेंगे तो वहाँ पे लेफ़्ट साइड में ही सारी चीज़ें लिखी जाती हैं, राइट साइड में कुछ भी नहीं लिखा जाता है। तो सबसे पहले लेफ़्ट साइड में आप क्या लिखेंगे, भेजने वाले का पता लिखेंगे, सेंडर्स एड्रेस लिखेंगे। ये मैंने एक काल्पनिक एड्रेस लिया हुआ है, ठीक है, आप कुछ भी एड्रेस लिख सकते हैं अपने हिसाब से। अब कभी-कभी क्या होता है कि बोर्ड के एग्ज़ाम में क्वेश्चन में एड्रेस दिया रहता है, अगर क्वेश्चन में एड्रेस दिया रहता है तो आप उसी एड्रेस को लिखेंगे। अगर क्वेश्चन में कोई एड्रेस नहीं दिया है तो आप अपने मन से कोई भी एड्रेस लिखने के लिए स्वतंत्र हैं। ठीक है, उसके बाद से आप डेट डालेंगे और डेट का फॉर्मेट आप ऐसे ही लिखेंगे, पूरा पूरा डेट लिखेंगे। ठीक है, उसके बाद क्या लिखेंगे, रिसीवर्स का एड्रेस लिखेंगे। रिसीवर यानी जो लेटर प्राप्त करेगा, यानी जिसको आप लेटर लिख रहे हैं। यहाँ पे किसको लेटर लिखा जा रहा है, अमर उजाला के एडिटर को। अमर उजाला की जगह आप दैनिक जागरण भी लिख सकते हैं, हिंदुस्तान टाइम्स भी लिख सकते हैं, कोई भी न्यूज़पेपर आप लिख सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले आप क्या लिखेंगे, भेजने वाले का पता, उसके बाद से बीच में डेट डालेंगे, उसके बाद से क्या लिखेंगे, पाने वाले का पता, यानी जो लेटर पाएगा, जिसको आप लेटर लिखेंगे वही तो लेटर पाएगा ना, आप भेज रहे हैं तो कोई पाने वाला भी तो होगा, तो उसका एड्रेस आप लिख देंगे। ठीक है, इतना लिखने के बाद, इतना लिखने के बाद आप लिखेंगे सब्जेक्ट, यानी किस विषय पर आप उनको लेटर लिख रहे हैं। तो यहाँ पे आपका क्या समस्या है, स्ट्रीट लाइट प्रॉब्लम है, यानी जो चौराहों पर जो लाइटें लगी होती हैं स्ट्रीट लाइट, वो नहीं जल रही हैं, वो फ्यूज हो चुकी हैं, इसके बारे में आपको लिखना है। ठीक है, तो उसके बाद क्या लिखेंगे आप, सब्जेक्ट लिखेंगे। ध्यान दीजिएगा कि सारी की सारी मैं देखिए लेफ्ट साइड से शुरू कर रहा हूँ, एक लाइन बना करके ऐसे आपको लिखना है। ठीक है, उसके बाद आप क्या लिखेंगे, सैल्यूटेशन लिखेंगे। सैल्यूटेशन, ठीक है, सैल्यूटेशन लिखेंगे यानी रेस्पेक्टेड सर रेस्पेक्टेड मैडम लिखेंगे। आपको ये तो पता नहीं कि एडिटर साहब मैडम हैं कि सर हैं, तो आप लिख देंगे रेस्पेक्टेड सर लिख देंगे, रेस्पेक्टेड मैडम लिख देंगे। उसको लिखने के बाद आपका फिर यहाँ से आपका क्या शुरू होगा, बॉडी ऑफ लेटर शुरू होगा। अब आप मेन मुद्दा शुरू करेंगे लिखने का, तो कैसे लिखेंगे, ये मैंने अपने शब्दों में लिखा है, ज़रूरी नहीं है कि यही शब्द आप एग्ज़ाम में लिखें, आप अपने शब्द भी डाल सकते हैं। आइए समझते हैं कि कैसे क्या आप लिखना शुरू करेंगे। आप लिखेंगे through the esteemed column of your prestigious newspaper, आपके प्रतिष्ठित न्यूज़पेपर के कॉलम से, के माध्यम से, I would like to draw your kind attention, मैं आपका ध्यान आकर्षित करना चाहता हूँ, toward the street problem of our area, हमारे मोहल्ले, हमारे लोकेलिटी में, हमारे एरिया में जो स्ट्रीट लाइट की प्रॉब्लम है, यानी चौराहों की जो लाइटें नहीं जल रही उसकी प्रॉब्लम है। ठीक है, we have complaint multiple times regarding the problem, हमने बहुत बार शिकायतें की हैं फ्यूज़ लाइट के संदर्भ में, यानी जो स्ट्रीट लाइटें वो फ्यूज हो चुकी हैं, इसके संदर्भ में हमने मल्टीपल कंप्लेन, बहुत सारी कंप्लेन की हैं। People are facing a lot of problem due to it, उससे लोग बहुत प्रकार की समस्याओं का सामना कर रहे हैं। आप क्या क्या सामना कर रहे हैं आप देखिए। Road signs are completely invisible in the night. Road से यानी रोड पे जो साइन बनाए जाते हैं, बाएँ मुड़ो दाहिने मुड़ो धीरे चलो आका, वो दिखती नहीं है। Speed breakers and manholes are not clearly visible at night. जो स्पीड ब्रेकर बने होते हैं, ठीक है, या सड़कों में जो मेन होल बनाए जाते हैं सीवर की सफाई के लिए, वो नहीं दिख रहे हैं। भाई कैसे दिखेंगे, स्ट्रीट लाइट जलेगी, रोशनी होगी तब तो देख दिखेंगे, अंधेरा रहता है तो नहीं दिखते, नहीं नहीं दिख पाते हैं। It causes an accident in this area, और इस तरीके से बहुत सारे एक्सीडेंट हो रहे हैं। स्पीड ब्रेकर नहीं दिखाई दे रहे हैं, मेन होल नहीं दिखाई दे रहे हैं, गड्ढे नहीं दिखाई दे रहे हैं, तो एक्सीडेंट हो रहे हैं। In the evening area becomes completely dark, शाम के समय हमारा एरिया जो चौराहे के एरिया बिल्कुल अंधेरा हो जाता है। Unsafe for women and children, ठीक है, औरतों और बच्चों के लिए अनसेफ होता है, ठीक है, वो घर से निकलने में डरते हैं। To step out of their homes, अपने घर से निकलने में डरते हैं। CCTV cameras are ineffective in the absence of light. CCTV camera जो चौराहों पे लगे हुए हैं अपराध को रोकने के लिए, अपराध को नियंत्रण करने के लिए, वो लाइट न होने के नाते नहीं चल पाते हैं।
कोई वैकल्पिक व्यवस्था न होने के नाते सीसीटीवी कैमरे की रिकॉर्डिंग नहीं हो पाती है। Unofficial elements in this are increasing in the illegal activity in the darkness. और अंधेरे का लाभ उठा करके जो असामाजिक तत्व हैं, जो शरारती तत्व हैं, वो अपना इलीगल एक्टिविटी वहाँ पे जारी रख रहे हैं। Incidents of theft and crime has increased our area. हमारे एरिया में चोरी और अपराध की घटनाएँ तेज़ी से बढ़ रही हैं। यहाँ पे आपका मुद्दा समाप्त हो जाता है। अब आप लास्ट में क्या लिखेंगे? लास्ट में आप अपील करेंगे। लास्ट में आप क्या करेंगे? रिक्वेस्ट करेंगे, अपील करेंगे। कैसे करेंगे? यहाँ ध्यान दीजिए। It needs to control the situation therefore, अतः इस सिचुएशन को कंट्रोल करने की ज़रूरत है, इन सब घटनाओं पर रोक लगाने की ज़रूरत है। याद रखिए, ये मेरे शब्द हैं, ये मेरे वाक्य हैं। आप अपने शब्दों में आप अपने अपने हिसाब से भी इसको अपने शब्द बना करके लिख सकते हैं। Therefore I request you to help us in this matter. अतः मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप मैं आप हमारी इस मामले में मदद करें। सपोर्ट इन द मैटर, हमको सपोर्ट करें। अब अमर उजाला के एडिटर साहब आपको सपोर्ट कैसे करेंगे? अखबार उनका है, तो वो अपने अखबार में आपकी इस खबर को छाप सकते हैं। तो देखते देखते अगले दिन सुबह बहुत सारे लोगों के पास ये जानकारी पहुंच जाएगी। ठीक है, तो वही आप रिक्वेस्ट करेंगे to give significant space in your column of the newspaper. हमारी इस घटना के बारे में आप अपने न्यूज़पेपर के कॉलम में जगह दे दीजिए, जिससे जन जागरूकता फैलेगी, लोग देखेंगे, सुनेंगे, पढ़ेंगे, तो इस बारे में जन चेतना फैलेगी और हमारा काम भी हो जाएगा। अब लास्ट में आप क्या लिखेंगे? योर सिंसियरली, योर्स ट्रूली भी आप लिख सकते हैं, योर्स ट्रूली ये भी आप लिख सकते हैं, योर सिंसियरली भी आप लिख सकते हैं, योर फेथफुली भी लिख सकते हैं, your faithfully, yours faithfully, yours truly, yours sincerely. एक बात का ध्यान रखेंगे, योर्स लिखते समय आप अपास्ट्रॉफी का यूज़ नहीं करेंगे, ये ऐसे करके ऐसे नहीं करेंगे, ठीक है, यहाँ अपास्ट्रॉफी नहीं होगा, सीधे सीधे योर्स लिखेंगे, Y O U R S, ठीक है। और उसके बाद से अपना नाम एक्स वाई जेड याद रखिएगा, एग्जाम में कभी अपना नेम नहीं लिखा जाता है, एक्स वाई जेड या ए बी सी ऐसे लिख सकते हैं। वाकई में अगर आप लेटर लिख रहे हैं तो नीचे आप अपना नाम डाल सकते हैं, लेकिन चूंकि एग्ज़ाम में आपको ये लेटर लिखना है तो एग्ज़ाम में अपना नेम नहीं शो किया जाता है, ठीक है।
अच्छा, और देख लेते हैं। सपोज कर लीजिए कि आपको कोई दूसरा मैटर है, आपको किसी कंपनी में नौकरी के लिए लिखना है, तो भी आप ऐसे ही लिखेंगे। यहाँ पे आप सेंडर्स का एड्रेस लिखेंगे, भेजने वाले का, उसके बाद बीच में अपडेट डालेंगे, फिर किसका पता लिखेंगे, पाने वाले का पता लिखेंगे। लेकिन यहाँ जो आपका सब्जेक्ट रहेगा, विषय रहेगा, वो दूसरा हो जाएगा। वहाँ पे आप क्या लिखेंगे, for the appointment of post. जैसे आप टीचर के लिए अप्लाई कर रहे हैं, लिखेंगे for the appointment of teaching post, ठीक है। सेल्स मैनेजर के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो लिखेंगे for the appointment of sales manager, ठीक है। एग्जीक्यूटिव बनना चाहते हैं तो लिखेंगे for the appointment of executive, तो वहाँ आपका सब्जेक्ट बदल जाएगा, ठीक है। आप कहीं किसी लाइब्रेरियन बनने के लिए अप्लाई करने जा रहे हैं तो सब्जेक्ट में क्या लिखेंगे, to becoming and for become an librarian, ठीक है, ऐसे करेंगे, ठीक है। आपको अपने स्कूल के प्रिंसिपल को लिखना है, उसमें उनसे आपको अपना करेक्टर सर्टिफिकेट मांगना है, तो सब्जेक्ट क्या हो जाएगा, to issue character certificate, to issue character certificate. तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग सब्जेक्ट क्या होता रहेगा, बदलता रहेगा, ठीक है। और क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये जो पाने वाले का एड्रेस रहेगा ना, वो बदलता रहेगा। बाकी फॉर्मेट इसका क्या रहेगा आपका, सेम रहेगा। आपके लिए क्वेश्चन ये भी दे सकता है कि अपने एरिया में ब्लड डोनेशन कैंप ऑर्गेनाइज करने के लिए लेटर लिखिए, ठीक है। तो वहाँ पे आपको सब्जेक्ट क्या हो जाएगा, टू सब्जेक्ट हो जाएगा to organise blood donation camp, ठीक है। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग के अकॉर्डिंग सब्जेक्ट बदलता रहेगा और पाने वाले का एड्रेस बदलता रहेगा, क्योंकि भेजने वाले तो हमेशा आप ही रहेंगे। आप जब भी एग्ज़ाम में लेटर लिखेंगे तो लेटर तो आप ही लिखेंगे, भेजने वाले आप ही रहेंगे, ठीक है। <clears throat> लेकिन क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो पाने वाला का एड्रेस रहेगा वो हमेशा बदलता रहेगा, ठीक है। तो इस वीडियो को अगर पसंद आ गया हो तो लाइक कर दीजिए, हमारे चैनल पर नए हों तो इसे सब्सक्राइब कर दें और अपने दोस्तों में, अपने लोगों के बीच इस वीडियो को शेयर करें ताकि सबका फ़ायदा हो सके। अगले वीडियो में आपको Informal letter के बारे में ऐसे ही एग्जाम्पल दे करके समझाया जाएगा कि Informal letter में किस किस टाइप के लेटर आते हैं और उसका फॉर्मेट आप कैसे लिखेंगे, बॉडी ऑफ लेटर कैसे बनाएंगे, बाकी प्रक्रिया आप कैसे करेंगे। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।